आज की इस वीडियो में मैं अपना makeup लुक ट्राई करने वाली हूँ। मेरी बेटी का बर्थडे पार्टी होने वाला है। वैसे तो बर्थडे चला गया है बट अब हम फैमिली Function करने वाले हैं, कोविड की वजह से नहीं कर पाए थे। सो आफ्टर वन ईयर हम ये Function करने वाले हैं एंड इसके लिए मैं ये makeup लुक ट्राई करके देख रही हूँ ताकि आ, कुछ कमी हो या कोई कलर शेड चेंज करना हो तो मुझे आसानी से समझ में आ जाए। सो, गर्मियाँ आ जाएंगी, थर्टीन्थ ऑफ मार्च को Function होने वाला है और थोड़ी गर्मी रहेगी एंड डे टाइम का Function है तो उसके अकॉर्डिंग अपना लुक बैलेंस करने की कोशिश कर रही हूँ मैं। ड्रेस मैं यही पहनने वाली हूँ और थोड़ा सा हैवी ड्रेस है अकॉर्डिंग टू मी, इतनी हैवी ड्रेस मैंने कभी नहीं पहनी है सिवाय शादियों के। सो, इसलिए makeup मैं थोड़ा सा लाइट कर रही हूँ। ऑब्वियसली आपको अपना makeup and dress up completely balance करना होता है, बैलेंस्ड लुक चाहिए। अगर ड्रेस हैवी है तो makeup लाइट रखो, अदरवाइज़ आप बहुत ज़्यादा लाउड लगने लगेंगे एंड गर्मियों में लाउड लगना बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल होता है और लोगों की तरफ से कमेंट्स भी बड़े अजीब अजीब से मिलते हैं। सो फेस मैंने मॉइस्चराइज़ करके अच्छे से मसाज कर लिया है और अब मैं लगा रही हूँ प्राइमर। सो ये जो प्रोडक्ट्स मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ये मैंने सेलेक्ट किए हैं उस दिन के लिए। फुल डे makeup रहने वाला है मेरे फेस पे, डे टाइम का makeup है और ऑब्वियसली शाम तक रात तक Function फैमिली वालों का आना जाना रहेगा तो makeup तो फेस पे रहना ही है। सो, प्राइमर लिया है My Glam का बनाना टिंटेड प्राइमर और Cetaphil का मॉइस्चराइज़र था। सो, ये मॉइस्चराइज़र मैंने इसलिए लिया था because मैं Kryolan TV paint stick use करने वाली हूँ एंड प्राइमर अच्छे से सेट हो जाए इसलिए मैंने फिंगर से हल्के हल्के से प्रेस भी कर लिया। Oriental शेड ले रही हूँ मैं Kryolan TV paint stick का, इसे करेक्टर की तरह यूज़ करूँगी and this is my favourite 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 corrector. ऐसे ड्रैग नहीं करना है आपको, प्रेस करते हुए ही लगाना है। सो, बहुत अच्छे से इवन आउट हो जाता है, करेक्ट हो जाता है, चाहे कोई भी स्पॉट हो, डार्क सर्कल हो, पिंक स्पॉट हो, ब्राउन स्पॉट हो, कुछ भी हो, अच्छे से करेक्ट हो जाता है। और कफ्स एंड लैशेस के ब्रशेस है जिसका मैंने यूट्यूब पे शॉर्ट शेयर किया था एंड बहुत ही अच्छे ब्रशेस लगे मुझे। कंसीलर ब्रश काफ़ी कंफर्टेबल है, हल्के हल्के से चुभ रहे हैं but that's okay. And finger से भी आप हल्के हल्के से सेट कर लो ताकि ये अपनी जगह से हटे नहीं, ब्लेंडिंग अच्छे से होनी चाहिए सेटिंग। और अब आप देख सकते हैं दोनों आंखों में डिफरेंस काफ़ी हद तक ये कवर हो चुका है, काफ़ी हद तक हुआ है। पूरा करने के लिए हम कंसीलर लगाएंगे। सो, यहाँ पे मैं ले रही हूँ पाउडर एंड आप सोच रहे होंगे मैं इतनी देर से बॉक्स में ब्रश को रन कर रही हूँ क्योंकि पाउडर नहीं आ रहा है, बहुत नीचे हो गया है पाउडर जो है एंड नेट से ऊपर नहीं आ रहा है, मुझे कंटेनर को हिलाना पड़ेगा। सो, अभी मुझे बहुत हल्का सा पाउडर चाहिए सिर्फ करेक्टर सेट करने के लिए, इसलिए मैंने ज़्यादा शेक नहीं किया बॉक्स को। और अब मैं ले रही हूँ एफ एस थर्टी एट जो कि मेरा शेड है एंड ये जो फाउंडेशन है गर्मियों में बहुत अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा गर्मियाँ नहीं आएंगी थर्टीन्थ ऑफ मार्च को, अदरवाइज़ मैं डर्मा पैलेट यूज़ करती। So this looks really cool and really natural on my face, बहुत ही नेचुरल लगता है। बहुत अच्छे कमेंट्स मिलते हैं मुझे जब मैं Kryolan TV paint stick से makeup की होती हूँ। बोलते हैं पता नहीं चल रहा है तुमने makeup किया, बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्कुल नेचुरल लग रहा है। सो यस, आँखों के पास आपको डैप करना है, रगड़ना नहीं है कोई भी प्रोडक्ट। और ये मैंने मेरा फेवरेट फाउंडेशन ब्लेंडिंग ब्रश ले लिया है मेबलिन फिटमी का। और अब मुझे बहुत ज़्यादा रिग्रेट होता है कि ये ब्रश अब मार्केट में आता नहीं है। अब वो टूथब्रश की स्टाइल वाला ब्रश आता है सेम यही। सो वो मैंने कभी ट्राई नहीं किया। एंड ये ब्रश ना टूट गया था गिरने की वजह से, अभी मेरी बहन की सगाई के टाइम पे मेहमान होते हैं तो गिर गया था और टूट गया था। सो मैंने इसे फेविक्विक से स्टिक किया because ये ब्रश मुझे बहुत ही पसंद है। और एक और ब्रश है मेरे पास फाउंडेशन ब्लेंडिंग वाला, बट वो दूसरी कंपनी का है और वो इतने अच्छे से कंफर्टेबल नहीं लगता है मुझे। और अभी जब मैं ये makeup शूट कर रही थी तब ये फिर से टूट गया, जो मैंने फेविक्विक से स्टिक किया था वो वापस टूट गया। मीन्स फेविक्विक अच्छे से असर नहीं करता है। <laughs> आइज़ के पास मैंने इसे डैप किया है ताकि कंसीलर का काम भी हो जाए। Kryolan TV paint stick आप कंसीलर की तरह भी लगा सकते हैं, सिर्फ कंसीलर की तरह भी लगा सकते हैं, फाउंडेशन एंड कंसीलर दोनों की तरह लगा सकते हैं बहुत ही अच्छे से। ये देखो ये टूट गया। सो कोई बात नहीं, मुझे तो पकड़ने के लिए थोड़ी सी जगह चाहिए थी जो कि इस ब्रश में थी। सो मैंने ऐसे ही इसे यूज़ कर लिया एंड पर्सनली मैं इसे यूज़ कर सकती हूँ। कैमरे के सामने दिखाने के लिए शायद मुझे दूसरा लेना पड़ जाए, बट इट्स रियली कंफर्टेबल. बिल्कुल भी आ, मुश्किल नहीं हो रही थी ब्लेंडिंग करने में बिकॉज़ काफ़ी अच्छी सारी होल्डिंग के लिए जगह मिल गई थी ब्रश में एंड मिनी ब्लेंडिंग ब्रश मिल गया सोच लो आप। सो, अब मैं ले रही हूँ अगेन पाउडर और पाउडर ब्रश लिया है मैंने। सो पी ए सी पैक का पाउडर है, ट्रांसलूसेंट पाउडर। इसे शेक करो और फिर पाउडर बाहर आ जाएगा, उसके बाद आप सेट कर लो। हल्का सा टिंटेड है, शेड नाम मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी सारे प्रोडक्ट्स का, सो आप वहां से देख सकते हैं। अगर आपकी स्किन टोन मुझसे मैच कर रही है तो आप ये प्रोडक्ट्स चूज़ कर सकते हैं। Whole sorry whole day setting के लिए प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं मैंने एंड समर स्पेशल। सो हल्के हल्के से मैं फेस को सेट कर रही हूँ। उस दिन मैं ज़्यादा पाउडर अप्लाई करूँगी क्योंकि उस दिन गर्मी थोड़ी आज से ज़्यादा होगी। एंड makeup सेटिंग स्प्रे लेकर मैं अपने पूरे फेस पे स्प्रे कर रही हूँ। आई makeup करने से पहले ही स्प्रे कर रही हूँ ताकि मेरी आंखों के नीचे जो क्रीजिंग होने वाली है वो अभी से रुक जाए। बहुत जल्दी क्रीजिंग हो जाती है मुझे आंखों पे। एंड ये हल्का सा पिंकिश शेड लिया है मैंने जो कि 90% मैट है, L A Colors का नियॉन शॉक पैलेट है और इसे मैं क्रीज लाइन पे ब्लेंड कर रही हूँ। एंड मुझे ना बहुत सारे ब्रशेस यूज़ करना बिल्कुल पसंद नहीं है अपने ऊपर, इसलिए मैं आई makeup कोशिश करती हूँ कि एक से दो ब्रश में हो जाए, या अगर मैं क्लाइंट के ऊपर करती हूँ तो मैं ज़रूरत के हिसाब से ढेर सारे ब्रशेस यूज़ कर लेती हूँ, बट पर्सनली मुझे एक ही ब्रश में makeup कंप्लीट हो जाए ऐसे लगता है।
ऑब्वियसली ये रीज़न भी हो सकता है कि मैं बार बार शूट करना होता है तो अलग अलग ब्रशेस अलग अलग बार यूज़ हो जाए और वॉश भी करने होते हैं हर रोज़। सो then मैंने एक लाइट ब्राउन शेड लिया है और उसे मैंने क्रीज लाइन पे ब्लेंड कर लिया। सो, हल्का सा डीप करने के लिए, कंटूर करने के लिए अपनी आँखों को, आईलिड को अगेन फिर से वही वाला शेड ले लिया पिंक वाला और आईलिड पे मैं उसे प्रेस कर रही हूँ। प्रेस करने से आपको ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज मिलता है प्रोडक्ट का। उसके बाद मैं लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट करके पूरे आईलिड पे इसे ब्लेंड करूँगी, स्प्रेड करूँगी ताकि इवनली दिखाई दे, ऐसे दाग धब्बे जैसा ना दिखाई दे, बिल्कुल बराबर दिखाई दे। अब मैंने ले लिया है एक लाइट ब्राउन शेड जो कि कम्प्लीटली मैट है एंड बहुत ही स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश लिया, बिल्कुल आईलाइनर के जैसा, और उससे मैं आईलाइन बनाने की कोशिश कर रही हूँ। Basically smoky kind of eyeline, बिल्कुल लाइट ब्राउन शेड में नेचुरल आईलाइन दिखाई दे। और मैं no makeup kind of makeup look करने की कोशिश कर रही हूँ तो यही अच्छा लगता है। एंड कैमरे पे नहीं दिखाई दे रहा है बट पर्सनली बहुत अच्छा दिखाई दे रहा था। एंड जो भी फॉल आउट्स हुए होंगे उसे मैं हल्के हल्के से डस्ट ऑफ कर लेती हूँ। Mascara के लिए मैंने लिया है Oriflame का the one illusion mascara जो कि वाटरप्रूफ है एंड स्मच प्रूफ है। सो, अगर गर्मियों में पसीना आए, मुझे फेस पे बहुत ज़्यादा पसीना आता है, स्पेशली जब मैं रेडी हो रही होती तब तो बहुत ज़्यादा पसीना आता है। एंड आप बिलीव नहीं करेंगे, अभी जब मैं ये शूट कर रही हूँ makeup, उतनी ज़्यादा गर्मी नहीं है बट makeup कर रही हूँ इसलिए मैंने एसी ऑन रखा है। एंड वन कोट ही अप्लाई किया है और चारों तरफ से घुमा लिया और अब लोअर एंड अपर लैशेस पे भी अप्लाई कर लिया। आईलाइनर लगाने का मन नहीं था मेरा because मुझे नेचुरल makeup लुक चाहिए था। एंड आईब्रोज़ के लिए मैंने Faces canada का पेंसिल ले लिया, ये भी वाटरप्रूफ है, स्मच प्रूफ है एंड लाइट ब्राउन शेड है। सो, मेरे पास तीन चार Eyebrow पेंसिल्स हैं एंड सबके शेड्स अलग अलग हैं, सब ब्राउन ही हैं बट थोड़े अलग अलग काइंड ऑफ हैं। और स्पूली ब्रश की हेल्प से हल्के हल्के से मैंने इसे कॉम कर लिया। बिल्कुल नेचुरल चाहिए, एकदम शार्प आईब्रोज नहीं चाहिए because मैं ब्राइडल makeup नहीं कर रही हूँ, पार्टी मेरे बच्चे की है, मेरी नहीं। एंड now contour के लिए मैंने शुगर का पैलेट लिया है एंड सेम पाउडर ब्रश की हेल्प से ही मैं नेचुरल कंटूर कर रही हूँ, एकदम शार्प नहीं कर रही हूँ, हल्के हल्के से हाथों को गोल गोल घुमा दिया जहाँ पे हम कंटूर करते हैं ना, आप डिफरेंस देख सकते हैं, बहुत नेचुरल सा शेपिंग आ जाएगा। एंड उसके बाद जॉ लाइन पे कंटूर करने के लिए ना जो ब्रश है उस पर आप प्रोडक्ट ले लो एंड प्रोडक्ट लेने के बाद आप उसे हल्का सा पिंच कर दो। अगर आपके पास कंटूरिंग के लिए स्पेसिफाइड ब्रशेस नहीं है तो आप ये टेक्निक यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ब्रशेस हैं बट मैं सब कुछ लेकर ट्रैवल नहीं कर सकती। हम जो Function करने जा रहे हैं वो घर से बाहर है, घर पे Function नहीं हो रहा है। अदरवाइज़ मैं आइस क्यूब्स भी लगाती और उसके बाद makeup करती because गर्मियों में आइस क्यूब्स बहुत ज़रूरी होता है makeup से पहले।
मेरे लिए तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेरा फेस पूरा ऑयली हो जाता है, बहुत पसीने भी आते हैं। ब्लश के लिए मैंने ले लिया है सेम पैलेट का ब्लश, जो कि बहुत नेचुरल सा ब्लश है। डे टाइम के Function के लिए ये पैलेट बिल्कुल कंपेटेबल है। अगर आप डे टाइम ऑफिस जाते हैं, makeup करते हैं, तो आप ये पैलेट अपने पास ज़रूर रखिए, बहुत ही अच्छा आता है लुक इसका। सो, बिल्कुल अपर ब्लशिंग की है मैंने अपवर्ड डायरेक्शन में ताकि लिफ्टेड लुक मिले एंड नोज़ पे भी हल्का सा फ्रेशनेस दिखाने के लिए मैंने ब्लश अप्लाई कर दिया है। और अब हाइलाइटर बहुत हल्का, जितना हल्का हो सके उतना, बस आपको अपने आप को सेटिस्फाइड रखना है कि मैं आपने हाइलाइटर लगाया, because day time पे लाइट, नेचुरल लाइट इतनी होती है ना कि आपको आपका जो makeup है उसका एक एक शेड बहुत क्लियरली दिखाई देता है, इसलिए आपको ज़्यादा makeup अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, मैं नोज़ कंट्रोल करना भूल गई हूँ, बट हाइलाइटर करने के बाद कर लूँगी। आप सोच रहे होंगे कि मेरी आवाज़ इतनी धीरे धीरे आ रही होगी, सो रियली सॉरी, मेरी बेबी अभी सो रही है और वो सो रही है, इसी का फ़ायदा उठाकर मैं इस वक्त अपनी वीडियो एडिटिंग का काम कर रही हूँ। <laughs> नाउ नेक पे भी आपको जहाँ पे बोन्स दिखाई दे रहे हैं वहाँ पे हाईलाइट कर लो। I think ये मेरा पहला वीडियो है जिस पे मैं नेक makeup भी शो कर रही हूँ, because इससे पहले इतना डीप ड्रेस मैंने नहीं पहना है। पहना भी होगा तो साड़ी वगैरह में तो दिखाई नहीं देता या कैमरा इतना नीचे नहीं रखा था। <laughs> और अब नोज़ कंटूर भी कर लिया मैंने, फिंगर से ही मुझे पसंद है तो मैंने वैसे ही किया है। और लिप्स के लिए मैंने ये लिया है lip crayon by Purplle. Instagram पे इसकी एक रील शेयर की थी मैंने, बहुत ही प्यारा सा शेड है बट थोड़ा सा डीप है, इसलिए मैं हल्के हाथों से इसे पहले लाइन बना रही हूँ और बिल्कुल हल्के हाथों से इसे लिप्स पे डैप करूँगी एंड फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड करूँगी। मुझे बहुत लाइट शेड चाहिए बट यही शेड चाहिए, इसलिए मैंने ये डार्क लिपस्टिक ले ली और हल्के हाथों से अप्लाई किया ताकि मेरे लिप्स पे लाइट कलर दिखाई दे। समर में डार्क लिपस्टिक लगाना अवॉइड करना चाहिए, स्पेशली अगर आपकी स्किन, आपका फेस ऑयली है, because dark lipstick से ना आप बहुत ज़्यादा एजेड दिखाई देते हैं और आपका फेस कुछ ज़्यादा ही ऐसे लगता है बहुत ज़्यादा makeup अप्लाई कर लिया। This is perfect. हाँ, उस दिन मुझे कंप्लीट लुक के बाद अगर लगा तो मैं हल्का सा डार्क और कर लूँगी। बिंदी मुझे ऐसा लगा कि मुझे प्लेन वाली लगानी चाहिए because ये मुझे उतना कंपेटेबल नहीं लग रहा। सिंदूर लगा लो भैया, वरना फैमिली वाले बोलेंगे सिंदूर नहीं लगाया है, फैमिली Function है तो। <laughs> और this is my final look, not final, ninety percent final look, because बाल भी मैं बनाऊंगी एंड कुछ हेयर एसेसरीज मैंने ऑर्डर करी है अमेज़ोन से, जब वो मेरे पास आ जाएगी तब मैं उन्हें उस दिन लगाऊंगी एंड उस दिन की पिक्चर थर्टीन्थ मार्च को मैं इंस्टाग्राम पे ज़रूर शेयर करूंगी। एंड आप लोग प्लीज़ मुझे इस पे कमेंट करके बताना कि कैसा लगा ये लुक एंड इंस्टाग्राम पे ज़रूर बने रहिएगा, उस पर मैं अपना फाइनल लुक शेयर करूँगी, हेयर एंड makeup. Makeup तो यही रहने वाला है, हेयर स्टाइल मैं चेंज करूँगी।
एंड मंगलसूत्र मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए था, काफ़ी नीचे हो गया। आई I mean mean, जो ड्रेस की डिज़ाइन है ना वहाँ पे फिट बैठना चाहिए था, तो अगर उतना होता तो ज़्यादा अच्छा लगता, जस्ट लाइक नेचुरल मंगलसूत्र वाला लुक। एंड uh, ये इतना होता तो अच्छा लगता। सो, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। जो भी हो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड मे बी मैं वीडियोस अपलोड करने में थोड़ी लेट हो जाऊं, बट आई विल बी कंटिन्यू। हफ्ते में दो बार तो मैं ज़रूर आपके लिए वीडियोस लेकर आती रहूँगी। Thank you so much guys, thank you so much for watching.